नमस्कार दोस्तों सवागत है आपका उमंगेकेण में अचनattend किसे आपको सबीदियो अगर नहीं वीडियो कर्छे तो सबसकरण में दो man प्रैक्तित्ड बीडियो क Nous Y 번 पात वीडियो में वीडियो विडियो सबीडियो करेंगे आप से फटाफट वनते जाएंगे question के answer ठीके तो आप यहां पर इस प्रैक्टे सर्ट में आपको 15 question में लेंगे जिसमें से आप देखना आपके कितने question सही होते हैं ठीके तो यहां पर जो पहला question दिया हुआ है वो दिया जो है कार शंक्रह कोशल वर्दन दूसरा दिया है टिपड़ी लेखन सक्ति वऱ्धन वखांवा नुवाद कोशल वर्बन दंबर भू क्या है नृट कौल रिफ शार्चनात अप बढ़ है लान्सै चांचनात नंबर च मॅिन क्ट region अब जो अंगला question है वो दिया हुआ है यहां पर यदा अध्यापिका आउग हमने कलिशान निवनताम चा ग्यातुं परिक्षा करोती ताद्रशी परिक्षा एवभवती तो option दिये हैं आपके सिध्धी परिक्षा नैपुन्य परिक्षा साधिया है ने दानात्मिका परिक्ष तो आपका जो option number क्या है दा बिलकुल सही हो जाता है यदा अध्यापिका आउगमने कलिशान निवनताम चा ग्यातुं परिक्षा करोती तो वो क्या हो जाएगा आपका उप्चारात्म परिक्षा हो जाएगी ठीक है अब जो थार्ड नम्मर का question दिया है आपका वो क्या है यहाँ पर ब्याकरण बोधनश्योत्मोपाय तो इसका option क्या दिये है सा बिबेकम ब्याकरणम सा भ्यासस्योपयोगा और बा नम्मर दिया है अलंकार बोलने केंद्री करणम और सा नम्मर दिया है ब्याकरण कार्यानम एक ही कृत्योपयोगा और जो दा नम्मर दिया है वो क होगा और अलंकार बोलने के लिए भी नहीं है व्याकरन कारण क्या है एक इक रितो उपयोगी किया ब्याकरन मतलब भासा के लिए तो आपका नमबर क्या सानमबर सही हो जाता है ठीक है अब जो अंगला कुश्चन दिया हुआ है वो आपका क्या है चौथा नमबर का रचनात्म का आंकलन से प्रधानो देश है मतलब रचनात्म का आंकलन करना है तो उसका सबसे प्रधानो देश क्या है तो आप्शन दिये हैं आपके कि तीरन तया यास्च अनो तीरन तयास्च न लिर्धारण और नमबर दिया है उपलब्धी मापनम और सा नमबर दिया है क्या बोधना अध्यनों नती करणम और दा नमबर दिया है वो क्या है छात्र दोशान वेशनम ठीक है तो जो आपका option नमबर क्या कौन सा सा साही हो जाता है क्या बोधना अध्यनों नती करणम अगर हमको रचनातमक्ता का आक्लन करना है तो हमें बच्चे की क्या बोधर मतलम है समच का अध्यन उसका करना पड़ेगा तो हमको समझ मेरा है कि रचनातमक्ता इसकी कैसी है ठीक है अब जो क्वूष्चन है बुक्या दिया हुआ है पांचमा कोश्च्वन क्या भासा अध्यनें क्या यह आंगलनें चा भिवागा फौट्फोलियो की नाम से उसको पौट्फोलियों भी कहते एंग्लिज में तो इसके आप्शन दिये हुए है वो आपको दिये हुए क्या शाओधिक लेखन परिक्षा और दूसरा दिया है छात्रा या कालिक कार शंग्रा या तश्या प्रगतिम दर्सेद और सा नमबर दिया है क्या प्रतिशन्नम क्रियमाणा मोख की परिक्षा और दा नमबर दिया है वो क्या है प्रतिशन्नम छात्र कि शात्र नंबर आपका प्रगाती प्राणव या तस्या प्रगाती दर्संन के जब अपूर्षा साते हैं ठीक है तो आपका option number क्या बावलकुल सही हो जाता है अब जो अंगला question दिया हुआ है बो छटमा क्या दिया हुआ है पाठश सवेग परिशाप्रणम नाम ठीक है तो इसका option क्या है निर्देश्ट सूचनान वेशनम और बानमबर है पाठवस्तुना प्रमोखो देश अब जो अंगला question है जो अंगला question है वो क्या दिया है आपका दोसर नाम है और जो अंगला question है वो क्या दिया हुआ है यहाँ पर आपकां चित्रकर ने के ही पिया चार्ट मतलब पाईचार्ट मतलब पराइचन का न्यसों के मैं इसका तक्रधान ऑदेश्य कैसा परिवर्दि अब जो सब्त है अब जो इसका जो अब्सरे सा है सायतिक कौशवनम नौम संडली क्या है अब जो इसका जो प्वित्तर नहीं है वो कौन सा है दा नमबर साही हो जाता है चित रंकन ताह सब्द रूपमेंड विश्याना मं परिवर्थ नम तीक है आपके कितने कॉश्चन सही हो रहे हैं मुझे कमेंट को बॉक्स में इस कमेंट करना कि आपके 15 में से कितने marks आये हैं तो आप कितने question आपके सही हुए हैं और जिस भी question में राउट हो तो आप comment box में comment कर सकते हैं ठीक है और जो यह question करवा रही हूँ ना यह किसी न किसी exam में किसी आये हुए हैं ठीक है तो आप इनको बहुत अच्छे से तयार करने अब जो अनला question है वो कौन से दिया हुए है संप्रीशनात्मत भासा सिक्षणे उप्योग रूड़ी सब्दो यथा संक्याम एतत सूचियत ठीक है तो जो इसके option है वो क्या दिया हुए है को शस्यो प्योग अर्थ चा अर्थ रूपम चा ध्वनी सास्त्रम व्याकरणम चा या फिर व्याकरणम ध्वनी विग्यानम तो जो इसका आंसर है वो क्या है आपका सा नंबर सही हो जाता है क्या ध्वनी सास्त्रम व्याकरणम चा संप्रेशन संप्रेशन मतलब में बोलना और बोलना किस से स सिक्षणे नियंत्रणम नाम भासा सिक्षण का नियंत्रण नाम क्या है तो जो अप्शन नमर आ है वो क्या है लक्ष भासाया निरल गलोप योगा है और बानमबर दिया है परिवीक्षित भासा सिक्षणम और शादिया है उपाध्याय नियंत्रित भासा सिक्षणम और जो च जो इसका आंशर है वो क्या है दा नंबर आपका क्या होता है सही हो जाता है अधार्थ ताम निर्धारे तुम ब्याकरणस स्यो उप्योगा ठीक है अब जो अंगला कोश्चन है दसमा कोश्चन है यह तो आपको गिंती भी आच्छे से याद कर ले नहीं मैंने इसके गिंती की एक बीडियो डाली थे वन से लेकर 100 अच्छ इस कॉंसेप्ट आप कैसे याद कर सकते हैं उसको मैं अच्छे से डिफाइन किया है तो आप वहां प्लेश्चन में पर संस्क्रेट ब्याकरण में द परिणाम कारेशु मारगेशु एक आहां तो इसके जो आप्शन दिये हैं वो क्या दिये हैं परिप्रिशन नम कर्तुम छात्रा नम प्रोच साहनम बादिया है कठोर आनुशाशन बिधी या और साधिया है निगादी अत्पाठया नाम सविस्तरम पाठम पाठनम और जो चौ पुन्यन छात्रा नम परिख्षनम तीक है जो इसका अनमबर सही हो जाता है परिप्रिश्णम कर्तुम छात्रा नम प्रोच शाहनम क्या है बच्चों को प्रोच साहन देना चाहिए ठीक है कि मतलब वो हमारें क्लास में इसके लिए क्या है पैड़ागोजी जोड़ देता है अब अंगला कुश्चन हे ऐले नमबर का उच्य प्राथ्मिक इस्तरे पठन कौश्लम परिख्षतूं उत्तम उपियोगा उच्चर उच्चर प्राथ्मे किस्तर कौन सा होता है आपको पता होना चाहिए कि 6 से जो 8 वाली क्लास होती है वो च्या है उच्य प्राथ्मिक इस् एक से ले करके पांच तक मानी जाती है ठीक है अब आ नमबर इसमें ऑप्शन दिया है निगतित पाठ्थे पुस्तकों उप्योगा है और दूसरा बानमबर दिया है कठिन तम पाठानुच्छेदा नाम उप्योगा है सा नमबर दिया है उचित काठिन इस्तरा नाम पूर्वा नाम अनुच्छेदा नाम उप्योगा है तो क्या है इसका जो ऑप्शन नमबर क्या होए सा नमबर इसका क्या होता है सा ही हो जाता है सा उचित काठिन इस्तरा नाम आद्रश्ट पूर्वा नाम अनुच्छेदा नाम उप्योगा है ठीक है मतला मैं अनुच्छे बहासा अरजन द्रिष्टिया असम्यक परिवेशेण अहिप्राय अस्ती तो इसका जो ऑप्शन आ दिया है वो क्या है लक्ष भासाया प्रियोगा नक्रियेते बाद यह है यदा कदा अनुबादश अपी शहायम सुई क्रेते सा नमबर दिया है कच्छायाम छात्रा अपी सक्रिया भवन्ती और दा नमबर दिया है वो क्या है लक्ष भासा पाठन समय मात्र भासाया प्रियोगा यदा कदा करियेते तो इसका उत्तर है वो कुन सा है आपका आ सही हो जाता है क्या है लक्ष भासाया प्रियोगा ना करियेत आशमयक परिवेशन अवरा अस्ति तो क्या है लक्ष भासा या प्रयोग ना किरिये तेख तो वो क्या है लक्ष नहीं रहता है उनका कि हमको इतना सीखना है भासा में इतना सीखना है ठीक है यह उनका क्या है नहीं रहता मतलब ऐसा है यह क्या है उप्सन सही है जो अरजन है और अधिगम है उसमें बहुत अंतर है अर्जन क्या होता है और विद्यालाय जाने से पूर्व होता है तो उसमें क्या है लक्ष तो नहीं होगा ना तो इसके हिसाब से क्या है यह सही हो जाएगा और जो अधिगम है वो क्या होता है अपचारिक होता है अर्जन होता है जो अन कुश्यन वो क्या है परिप्रसनेन अधि गमेन अभिप्राया अर्ष्ति तुझी इसका ऑप्शन वो क्या दिया हुआ है व्याक्षाय समीय सार्थक ध्वनी नाम उस्चारण बाद या है प्रिष्ण यह प्रिष्ण समस्या नाम समाधान श्या प्रयास होगा तो उसमें ज्यादा बच्चे सीखेंगे अब जो अंगला कुष्ण दिया हुआ है वो क्या है आपका चाओधा नंबर का एका लाप द्वारा त्रेया नाम उपकोशला नाम आकलन किरिये थे तो क्या है इसका स्वार लहरी ध्वनी गुण गती बा नमबर है ध्वनी गुण सैली वक्तु प्रिस्तुती और सा नमबर दिया है क्या वक्त्रानुमानम स्वार लहरी संदरवा और दा नमबर दिया है क्या भाव वडिगमा बक्त्रानुमानम बक्त प्रिस्तुती ठीक है तो इस प्रत्रसेट्स का लास्ट कोश्चन है नम्बर पंद्रा स्रेजनात्मक पठनश्य उदाहरणम क्या है तो जो ऑ नमबर इसमें ऑप्चिन दिया है आशंबध चनार्थ अंतरजाल अंतरजाल दर्शनम बादिया है भिन दृष्टी कोणेन नाट की करणम भूमिका पुनर लेखनम चा सानमबर अर्थप्राप्त अर्थम बाशनम और दानमबर दिया है क्या परामर्श कार्यम गिरंथाले अधिकम करणियम तो जो इसका आंशर है वो क्या है आपका बानमबर सही है क्या है बानमबर सही है क्या भेन द्रिष्टी कोने नाट की करणम भूमी का पुनर लेखन चा जो स्रिजनात्मक पठना से होता है उसमें क्या है भेन भेन द्रिष्टी कोन होते हैं बालकों की नाटक करते हैं भूमी का कर निर्वाह करते हैं पुनर लेखनम करते हैं ठीके इस सब क्य तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना कमेंट कर देना और यह तो जरूर कमेंट करना कि आपके जो पंद्रह में से कोश्चन कितने सही हुए हैं ठीक है मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार